नमस्कार, सुबह सवेरे में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और Bihar की राजनीति में जो लगातार दावे किए जा रहे थे, उन दावों का कहा जा रहा है कि फैसला ईवीएम में कैद हो गया है। छः तारीख को जब चुनाव परिणाम आएंगे तो रिजल्ट आपके सामने होगा, लेकिन उससे पहले आपको बता दें, दो बातें बहुत स्पष्ट ढंग से आ रही है। इसमें हमने आपको बताया था कि दोनों ही जगह सीधी लड़ाई राष्ट्रीय जनता दल बनाम भारतीय जनता पार्टी है और भारतीय जनता पार्टी का ये दावा है कि जलने से पहले ही लालटेन का तेल खत्म हो गया है। इसके पीछे नीतीश कुमार के चुनाव प्रचार में नहीं जाने को कहा जा रहा है। और इससे पहले ही बता दें कि भारतीय जनता पार्टी जीत का दावा कर रही है, लेकिन इन सब के बीच नीतीश कुमार के सामने ही कल जब बातें हो रही थी, उसके बाद चुनाव के जब खत्म हुआ, उसके बाद तेजस्वी यादव ने स्पष्ट तरीके से कह दिया कि भारतीय जनता पार्टी का कहीं दूर दूर तक दोनों ही सीटों पर कोई जीत का आसार नज़र नहीं आता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से लोग ऊब चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता राजीव रंजन ने जब ये बात कही कि उपचुनाव में भले ही महागठबंधन ये दावा कर रहा हो, लेकिन महागठबंधन एकजुट नहीं था, जिसे Bihar की जनता ने देखा और ख़ास करके मोकामा और गोपालगंज की जनता ने ये समझ लिया कि ये दोनों फिर से Bihar की जनता को धोखा देंगे, एक साथ नहीं रहेंगे और इस सरकार कभी भी गिर सकती है। इस आधार पर लोगों ने जो वोट किया वो भारतीय जनता पार्टी के तरफ किया और भारतीय जनता पार्टी आने वाले समय में Bihar को लीड करेगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जलने से पहले ही समाप्त हुआ लालटेन का तेल। Bihar बीजेपी के उपाध्यक्ष सह प्रवक्ता राजीव रंजन ने महागठबंधन पर कटाक्ष करते हुए कहा कि मोकामा और गोपालगंज में हुए उपचुनाव में जनता का जोश जो है वो देख करके स्पष्ट तरीके से ये समझ में आ गया कि महागठबंधन का होश उड़ गया है। परिणाम के बाद इनका बेहोश होना सिर्फ बाकी है। आरजेडी में खलबली मची हुई है, वहीं जेडीयू खुशी मना रही है क्योंकि जेडीयू चाहती थी कि आरजेडी चुनाव में न जीते। आपको बता दें कि महागठबंधन पर चुटकी लेते हुए उन्होंने कहा है कि उपचुनाव के बाद जहां आरजेडी के तोते उड़ गए हैं, वहीं जेडीयू में जश्न का माहौल है। बीजेपी ने स्पष्ट तरीके से कहा कि नीतीश कुमार ने आरजेडी के दोनों सीटों पर हवा निकाल दी और हरवा कर लालू और तेजस्वी का घमंड चूर चूर करने की योजना उनकी कारगर हो गई है। बात यहीं तक नहीं हुई, बीजेपी लगातार इस पर चर्चा कर रही है और लगातार जिस तरह से तेजस्वी यादव के हार की बात कर रही है दोनों ही सीटों पे, उसको ठीक उल्टा करके तेजस्वी यादव ने स्पष्ट कर दिया कि भारतीय जनता पार्टी से परेशान देश भर के लोग Bihar आए और सिर्फ छठ में आने के बाद इसलिए रुके कि वो भारतीय जनता पार्टी को Bihar से बाहर खदेड़ सकें। यही कारण है कि गोपालगंज और मोकामा में वोटिंग का प्रतिशत बढ़ा और भारतीय जनता पार्टी के गाल बजाने से कुछ नहीं होने वाला है। भारतीय जनता पार्टी कहीं दूर तक हमारे साथ टक्कर में थी ही नहीं। मोकामा में हम पिछले रिकॉर्ड को भी ब्रेक करेंगे और गोपालगंज में तो हमारा जीतना बिल्कुल ही तय है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से लोग नाराज हैं। पिछले कई वर्षों में भारतीय जनता पार्टी ने वहां के लोगों को दुख के सिवाय कुछ नहीं दिया है और अब वहां के लोग विकास को वोट दिए हैं और विकास हमारे साथ है। इन सारी बातों को लेकर के दावे तो कई हो रहे हैं और गिनती से पहले ही तेजस्वी यादव ने भारतीय जनता पार्टी के जितने भी दावे हैं उसे खारिज करते हुए जीत का दावा किया है और स्पष्ट तरीके से कहा है कि हमारी जीत पहले ही Bihar की जनता ने और गोपालगंज मोकामा की जनता ने तय कर दिया है। अब सिर्फ उस दिन का इंतजार है, क्योंकि हमें पता है कि दोनों ही क्षेत्र की जनता ने हमें आशीर्वाद दिया है। अब इसके बाद आने वाले समय में जब चुनाव के परिणाम आएंगे तो किस खेमे में जश्न और किस खेमे में मायूसी होगी, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन तेजस्वी यादव ने जो दावा किया है वो दावा कहीं ना कहीं इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि वो के अकेले दम पर भारतीय जनता पार्टी से टक्कर लेने के लिए तैयार है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one.